नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका tc Fashion में। दोस्तों आज हम करने जा रहे हैं कैफरी की कटिंग और इसकी पूरी सीरीज चलाएंगे, इसकी जो है stitching भी करेंगे। ओके, तो यहाँ पर capri cutting करते हैं। तो कैफरी की जो लंबाई है वो है साढ़े छब्बीस, इसकी कमर है साढ़े चौंतीस और अड़तीस हिप है। और तो सबसे पहले पल्ले को सीधा कर लेते हैं। ओके, ये हमने सीधा कर लिया। उसके बाद एक इंच ही ऊपर निकाल के, क्योंकि हम बेल्ट इसमें अलग से लगाएंगे कैफरी में, तो बेल्ट का जो हिस्सा है वो अलग से लगाएंगे डेढ़ इंच का। और लंबाई है इसकी साढ़े छब्बीस, तो साढ़े छब्बीस यहाँ पर रख देते हैं। नीचे बाकी बॉटम फोल्ड के लिए दो इंच हम और एक्स्ट्रा छोड़ देते हैं ताकि मोरी में सिलाई लगेगी। तो देखिए अब हमको रखना है लटक, तो इसकी जो हिप है वो है अड़तीस, अड़तीस का चौथा भाग करेंगे तो हुआ साढ़े नौ। यहाँ से क्या करेंगे, हम इंची टेप को इस तरीके से अंदर करेंगे और साढ़े नौ है तो इसमें आधा इंच हम कम करके निशान लगाएंगे। ये हा हो गया पैंट का लटक का निशान। ओके, तो देखिए ये कैफरी और कैफरी थोड़ी सी लूज होती है तो हम यहाँ पर एक इंची और लटक बढ़ा देंगे, यानी कि दस इंच कर देंगे और इस हिसाब से रखेंगे तो हमारी ग्यारह इंच लटक आएगी। तो यहाँ पर जो है हम सिंपल सा निशान लगा लेते हैं, बाकी इधर किनारे का निशान लगा के किनारे को हटा देंगे। ओके, अब हम लगाते हैं अपना सबसे पहले हिप का निशान। कमर का निशान हमारा लगेगा नहीं क्योंकि इसमें इलास्टिक पड़ेगी, तो कमर हमारी जो है बाद में इलास्टिक पड़ेगी तो इलास्टिक नाप के डाली जाएगी। तो हिप जो है वो है अड़तीस, यानी कि उसका चौथा भाग हुआ साढ़े नौ, ये रहा साढ़े नौ। ओके, अब जो है इसमें डेढ़ इंची और हमको बढ़ा देना है लूजिंग, तो क्योंकि इसमें अभी आधा इंच इधर आधा इंच इधर दबाव जाएगा तो एक इंच ही तो दबाव चला जाएगा, तो डेढ़ इंच हमको बढ़ा देना है। तो ये हो गया हमारा ग्यारह इंच। ओके, तो इसको हमको निशान लगा लेना है। और इस कपड़े की बात करूं तो दोस्तों ये डबल अरज का है कपड़ा, सिंगल अरज का नहीं है। तो शर्ट का है ये और कॉटन का है और डबल अरज का है, ठीक है ना। तो ये रहा। अब इसमें क्या करना है, हमको डेढ़ इंची और यहाँ पर एक्स्ट्रा लगाना है। ये रान का हो गया, तो ये रान हमारी देखिए यहाँ से हम नापेंगे तो ये आ गई हमारी पच्चीस रान कंप्लीट तैयार रहेगी। तो यानी कि चौंतीस कमर में जो पच्चीस रान है वो कैफरी की बिल्कुल परफेक्ट रहेगी, आपकी थोड़ी सी लूज रहेगी, बहुत ज़्यादा लूज भी नहीं, बिल्कुल सही है। तो पच्चीस रान इस तरीके से हम उन्हें गुलाई दे देना है। ओके, उसके बाद हमको क्या करना है, यहाँ से हम जो है पौन इंची डाउन कर देंगे, ये रहा। और यहाँ से क्या है, हमको एक इंच सिर्फ अंदर साइड में रखेंगे, ज़्यादा हमको, क्योंकि इसमें हमें बीच सेंटर नहीं बनाना है पैंट की तरह, बस एक इंच ही अंदर को हल्का सा डाउन करके और निशान लगा देना है। सीधी सीधी ये चीज़ रहती है ज़्यादातर, तो हल्की सी सिर्फ शेप दें, ज़्यादा ना दें।
तो यहाँ पर जो मोहरी है वो हम रखेंगे अट्ठारह। तो क्योंकि ये घुटने तक, घुटने से नीचे की है तो इसलिए अट्ठारह है, बिल्कुल नीचे तक होती, गट्टे तलक मतलब पैंट की तरह तो कम होती, तो इसलिए अट्ठारह है और अट्ठारह बिल्कुल बेस्ट है। तो अपने हिसाब से आप कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो नौ दूनी अट्ठारह ये हो गए, यानी कि अट्ठारह के आधे नौ। उसके बाद इस तरीके से हमको फंटी से शेप देना है, ये रहा, और सिंपल सा ये निशान हमारे लग गए। उसके बाद हमको कटिंग कर देना है। एक चीज़ और यहाँ पर जो है, अब हम पॉकेट के जो निशान वगैरह हैं वो यहाँ पर चलिए हम लगा देते हैं। तो पाँच सेंटीमीटर यानी कि दो इंच नीचे उतार के, और जो है सोलह सेंटीमीटर यानी कि सवा छः इंच का निशान लगा लेते हैं, मुंह बना लेंगे पॉकेट का। तो इस तरीके से पॉकेट की इसमें चैन लगेगी और बहुत ही बेहतरीन तरीके से डिजाइनदार मतलब पाइपिंग लगा के एकदम परफेक्ट बनेगी, बहुत ही बढ़िया। तो पूरी सीरीज देखिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। तो अब जो है हम इसकी सामने की कटिंग करते हैं, उसके बाद बैक की कटिंग कर लेते हैं। तो यहाँ पर बिल्कुल बहुत ज़्यादा गुलाई ना दें, एकदम से थोड़ी सी हल्की सी राउंड में रखें। अब हम बैक की कटिंग करते हैं। तो देखिए पल्ला इस तरीके से है, तो इसको हमको घुमा लेना है भाई पैंट की तरह, ताकि हमारी इधर साइड से बेल्ट वगैरह निकल सके। पल्ला घुमाने के बाद इस तरीके से रखेंगे हम, थोड़ा सा जिस तरीके से शेप था ये हल्का सा, उसी तरीके से हमको रख के और इसको उसके बाद ये वाला निशान लगाएंगे और ये वाला यहाँ पर हम छोड़ेंगे ढाई इंच और यहाँ पर हम छोड़ेंगे डेढ़ इंच का। ढाई इंच इसलिए छोड़ा है क्योंकि जो है दो इंच आधा आधा इंच हमारा चारों तरफ से दबाव चला जाएगा, तो दो इंच हमारा दब जाएगा इसमें, और आधा इंच हमारा जब ऊपर से हम दबाएंगे इसको इस तरीके से तो आधा इंच उसमें दब जाएगा, तो दो इंच यहाँ पर हो गया। ओके, तो इसलिए हमने ढाई इंच छोड़ दिया और थोड़ा सा हल्का सा लूज रहना चाहिए। उसके बाद हमको क्या करना है, इसको हम फंटी लगा देंगे यहाँ पर। और इधर साइड में एक इंच ही हम छोड़ देंगे और सीधा निशान लगा लेंगे।
उसके बाद जो है बैक साइड में हमको दो इंच का निशान लगा देना है इस तरीके से। उसके बाद इस तरीके से सीधी सीधी हमको निशान लगा लेना है और उसके बाद ये राउंड हमको बना देना है। ओके, तो अब हमारी हिप कितनी आएगी वो भी मैं आपको बता दूं। जैसा कि इतना तो इधर साइड में दबाव चला जाएगा बैक का और इतना इधर चला जाएगा, तो ये हिप हो गई हमारी देखिए पौने बारह आधी आधी, और इसमें भी इतना चला चला जाएगा दबाव, इतना और इतना। तो पौने बारह यहाँ पर रखते हैं, पौने बारह यहाँ पर आ रहे हैं पौने बाईस। ओके, तो दोनों पल्ले यानी कि पौने बाईस आ रहे हैं। पौने बाईस को हम डबल करेंगे क्योंकि चार पल्ले हैं ये। तो हिप जो है हमारी साढ़े तैंतालीस आ रही है, साढ़े तैंतालीस कंप्लीट। और है कितनी हमारी हिप? हिप है हमारी अड़तीस, तो साढ़े तैंतालीस यानी कि एक दो तीन चार पाँच, साढ़े पाँच इंच की लूजिंग है कैफरी में। तो ये बिल्कुल सही है, साढ़े पाँच इंच की लूजिंग। इसमें आप बैठेंगे उठेंगे बिल्कुल ही परफेक्ट रहेगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी कैफरी में। ओके, लूजिंग भी सही है और लास्टिक भी आपकी आराम से पड़ेगी। तो ये इस तरीके से आप कटिंग कर सकते हैं। बाकी डांट इसमें पड़ती नहीं है पीछे, और हम जो है इसको कटिंग कर लेते हैं। अब ये कपड़ा हमारी लास्टिक के लिए है और इसमें पाकटें भी निकल आएंगी जो कि हम घुटने पे लगाएंगे। तो टोटल इसमें चार पाकटें लगेंगी, दो सामने को दो घुटने पे, और पाइपिंग वगैरह लगेगी। तो वीडियो को जो है सीरीज देखना, तो चैनल पे जाके भी देख सकते हैं सीरीज। और जो है चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लें, तो जितने भी नोटिफिकेशन के वीडियो हम डालेंगे नोटिफिकेशन आपके पास आ जाएगी। तो दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करें और इसकी फुल सीरीज देखने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लें। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।